आज में लेकर आया हूँ आप लोगों के लिए पर्मीशन मोडाल्स की वीडियो अब जाहिर सी बात है अगर हम इंग्लिश बोलना सीख रहे हैं तो हमें इंग्लिश में पर्मीशन लेना भी यानिके इजाज़त लेना भी आना चाहिए अध्यिज झब हम छोटे थे स्कूल जाते थे तो इसकूल में हमने कुछ और सीखा हो या ना सीखा हो मतलब स्टार्टिंगिदेश में फर्स डे में फर्स डेव पर हमने एक सेंटेंस जरूर सी खाए और वो सेंटेंस कुछ था यह मिस में आई कम अवे लिए एसस पार में या रेस्ट रूम या वाश्रूम ठीक है वाश्रूम जो है वो पहले यूज किया जाता है जाता था लेकिन अब जो है वो वाश्रूम के बजा रेस्ट रूम का इस्तमाल किया जाता है खर ये तो हो गया एक अलग सा टॉपिक लेकिन आज हम बात करेंगे इस वीडियो में मौडालज ठीके बेसिकलि तीन प्रमिशन मौडालज जो कि हम आम तोर पर इंग्लिश मैं प्रमिशन लेने के लिए मतलब अगर हमने किसी से इजाज़त लेनी है तो उन से हम इजाज़त इन तीन तरीकों से ले तो इन तीनों के बीच में फर्क क्या है असल में हम जानेंगे इन तीनों के बीच का फर्क कि पर्मिशन मौडाल्स चले हमें पता है कि तीन हैं लेकिन फिर इन तीनों को कब कहां किन सिचुवेशन में किन के साथ या फिर किस से पर्मिशन लेने के लिए इस्तमाल करेंगे तो हम इन तीन मॉडाल्स के जरीय से इंग्लिश में हम बाए आसानी उन से पर्मीशन ले सकते हैं तो चले बढ़ते हैं आगे। सब सब पहले में बात करूंगा केन की तो ti خ ..क और किस सिचुवेशन में इस्तिमाल करते हैं permission लेने के लिए can को हम permission लेने के लिए informal situation में इस्तमाल करते हैं ठीके informal यानि के बेदब तरीके से या फिर दोस्ताना तरीके से ठीके दोस्ताना या फिर बेदब तरीके से यानि के बिल्कुल friendly होकर जब हम किसी के साथ बहुत ज्यादा friendly हैं और हम उनसे अगर permission लेते हैं तो उनसे हम permission केन की मदद से यानि के informal way में जाहिर से बात है केन को हम कब किस situation में यूज़ कर सकते हैं informal है बेदब है दोस्ताना है तो जब हमें अपने दोस्तों से यानि के friends से यानि के उन शक्सियाद से यानि उन लोगों से जब हमें permission लेनी हो जो हमारे बिल्कुल close हैं या हमारी उनसे बहुत अच्छी understanding है हमें पता है कि भाई वो माइंड नहीं करते हैं या वो हमें समझते हैं कि भाई हम जो भी जो है वो कह रहे हैं तो वो उसको बुरा नहीं मानते तो दोस्तों से अगर हमें permission लेनी होगी तो English में हम केन की मदद से informal way में यानि कि बेदब तरीके से permission ले सकते हैं अजाज़त ले सकते हैं खर अब बात करते हैं कुड की कि कुड को हम कब इस्तमाल करते हैं और किस situation में कुड को permission लेने के लिए इस्तमाल किया जाता है ठीके तो कुड को इस्तमाल किया जाता है formal situation में formal situation यानि कि अदब वाली या तमीज वाली situation में कि जब हमें बिल्कुल जो है वो अदब और तमीज से अगर किसी से permission लेनी है जाहिर सी बात है जब आपका कोई मतलब सामने वाला जिससे आप आप इजाज़त मांग रहे हैं वो आपके ना कोई दोस्त हैं ना आपके उन से कोई अच्छी understanding है तो आप उनसे इजाज़त मांग रहे हैं तो जाहिर सी बात है एकम्दESS से बिलकुल तुमीज से ही ऩार ने उन से पेश आएंगे तो कुझ से हम羏ut Hadamρόl में जोभी परमीशन लेते हैं अजिसे के हमारे साथ के ग्यार का में शकाष जिर्फ लेनी ओती है तो हम कुझ की मदद से लेते हैं वैल मारे साथ इंपलोई का यह त्छी सि की किसे जिनको कहलें या फिर कोली के लिए जो हमारे साथ में जोब करते हैं अब उनकी भी जो ने इंशन हे उनका भी जो रेंग है ऑह Oֹधा है जो भी मतलब मर्तबा है या रुथबा है वो आपके रुथबे और आपके मर्तबे के बिल्कुल बराबर है इकॉल है लेकिन आप लोग फ्रेंड्स नहीं है मतलब एक अच्छी सी अंडर्स्टेंडिंग दोस्ताना माहूल नहीं है लेकिन आप दोनों के बीच में क्या है कि हाँ भाई एक दूसरे को जानते हैं क्योंकि कुलीग हैं एक साथ काम कर रहे हैं तो कुलीग है अब उनसे अगर हमें पर्मेशन लेनी है तो वो हम कुड़ के जरीए से ले सकते हैं अब में बात करते हैं, अगर में की तो में जाहर से बात है कि हमने सकूल लाइफ में अपने तमाम तर असाध्जा अपने तमाम तर टीचर्स जिन से हमने आज ये पढ़ना लिखना सीखा है, ठीक है तुम तुम्हें शुकर गुजार हूँ बहुत जादा अपने भी तमाम अस कि जिनकी बदोलत आज में इस मकाम पर हूं तो उनसे हमने जब भी पर्मीशन ली स्कूल टाइम में तो हमने में ही से ली है तो इसका मतलब क्या हो गया कि में जो है एक कि फॉर्मल सिचुवेशन में ही यूज किया जाता है यानि में से हम तब पर्मीशन लेते हैं जब हम बिल्कुल अदब से पर्मीशन लेना चाहें यानि कि अदब वाला तमीज वाला खर अब आप शायद और कंफ्यूज हो गए होंगे कि सर कोड़ भी तो फॉर्मल वे में आप पर्मीशन ले रहे हैं कोड़ के जरीए और में के जरीए जो है आप फॉर्मल वे में पर्मीशन ले रहे हैं तो चले हमने में तो सुना है हमारी स्कूल लाइफ में लेकिन हमने क से कभी परमीशन लेते वे नहीं सुना है तो चले इन दोनों की बात कर लेते हैं साथ इसाथ केन की भी बात कर लेते हैं तो सबसे पहले मैं स्टार्ट लोंगा के इन से अगर आप अपने दोस्त को यह कहें यानि कि अपने फ्रेंड से यह कहें कि ला भाई तेरी बाइक की चा बाभी जारा चावी दे यह तो क्या आप अपने फादर से याने के वादिसाप से क्या उनसे भी ऐसे परमिशन लेंगे अब्बू जारा चावी थे मैं ख्ञाव लेंगे विल्कुल भी नहीं तो इसका मतलब यहाँ पर हम केन का इस्तमाल नहीं करेंगे कि या अगर हमें अबू से यानि कि फादर से या फिर किसी ऐसे से जो हमसे बड़े हैं उनसे अगर हमें कोई permission लेनी है तो हम केन के जरीए से नहीं ले सकते तो फिर क्या कुड के जरीए से लेंगे नहीं कुड के जरीय से भी नहीं लेंगे तो बात करते हैं अब कुड और में की डिफरेंस की कि कुड और में में क्या डिफरेंस है कि हम कब में को इस्तमाल कर सकते हैं और कब कुड को इस्तमाल कर सकते हैं तो सब सब पहले जरा सा ध्यान से क्योंकि में को हमने कब इस्तमाल किया जब हमने सामने वाले को यानि कि जिससे हम इजाज़त ले रहे हैं उसको हमने अपने आप से अहदे में, रुत्बे में, इल्म में, नालिज में, एज में, किसी भी लिहास से जब हमने सामने वाले को अपने आप से बड़ा समझा यानि क और कुड को हम कब इस्तमाल करते हैं ये भी फॉर्मल है ये भी फॉर्मल है तो इन दोनों का फर्क ये है कि में को हम तब इस्तमाल करते हैं जब हम सामने वाले को अपने आप से बड़ा समझते हैं कि हाँ बैं काबिल इज्जते काबिल इस्ताराम जब हम समझते हैं ठीक है और कुड को हम तब इस्तमाल करते हैं जब हम सामने वाले को अपने से बड़ा यानि कि अपने से बड़ा नहीं समझते हैं जब हम सामने वाले को अपने बराबर का समझते हैं बराबर से मुराद ये कि जैसे मैंने वो example दी कुली की या फिर को वर्कर की जो आपके साथ जोब कर रहे हैं काम कर रहे हैं अब उनका जो उहदा है उनका जो रुदबा है वो आपके बराबर है लेकिन अगर मैं बात करूं मैनेजर की या फिर CEO की तो फिर इनका रुदबा क्या आपके जो रुदबा है उससे ज्यादा है जब उससे ज्यादा है तो जाहिर सी बात है कि भाईया मैनेजर से हम केन से तो परमीशन लेंगे नहीं, ठीक है, कोड़ से भी नहीं ले सकते, तो फिर हमें जाहिर सी बात है कि में से परमीशन लेनी पड़ेगी, क्योंकि वो हम से उहदे में रुतबे में बड़े हैं, ठीक है जब हम सामने वाले को अपने से बड़ा नहीं समझते हैं औहदे में, रुद्बे में, इल्म में, एज में, किसी भी चीज में हम समझते हैं कि हमारे बराबर है, इक्वल का है तो तब हम कोड से उन से permission लेते हैं अब रही बात ये कि सर हमने कभी कोड का सुना नहीं है कि कोड से भी permission ली जाती है तो वह यह मैं आप लोगों की knowledge के लिए ये बताता चुनूं कि हमारे याँ में जो है वो बहुत ज्यादा commonly use होता है permission लेने के लिए, डूसरा can, ठीक है अब ये कुड कहां use होता है देखें, ज्यादा तर आप सुनेंगे Americans को, ठीक है When you listen to them, then most definitely you're gonna listen to them That they take, they usually take permission with the help of कुड While using कुड, they take permission कुड को इस्तमाल करते हुए ही वो permission लेते हैं उनके वहां में का कोई concept नहीं है जैसे हम सामने वाले को बड़ा समझते हैं इज़त देते हैं, काबिल इतराम समझते हैं ठीक है, महतरम समझते हैं लेकिन उनके यहां कोई काबिल इतराम महतरम कुछ भी नहीं है उनके लिए वहां माबा सब बराबर ठीक है, father, mother brother, sister ठीक है, even their pets ठीक है, अगर उनके pets की भी बात करें उनके लिए वहां सब कुछ सारे के सारे बराबर हैं उनके लिए कोई बड़ा छोटा नहीं है, सब बराबर उनके लिए, फिर सब के साथ वो कुछ से permission लेते हैं और अगर friends की बात करें तो friends के लिए वो भी जब हम permission लेते हैं तो ज़्यादा तर हम अपने लिए permission लेते हैं, तो हम जब भी can, code या फिर में को इस्तमाल करते हैं तो हमारा जो subject होता न वो या तो I होगा या फिर V होगा I या फिर V, जिसे can I, can I take your pen can I use your computer okay, can I use your computer can I use your computer can I borrow your laptop can I borrow your bike for a while, ठीके, अब I और V को ज्यादा तर हम यूज करते हैं, permission लेने के लिए, और दूसरी बात जब हम permission ले रहे हैं तो भाईया हम क्या कर रहे हैं, हम सवाल पूछ रहे हैं, ठीके, तो इसलिए ये इन तीनु के जब भी आप permission लेंगे, तो सवाल ही बनेंगे ठीके, मतलब questions ही बनेंगे तो can I use your computer, अब कुछ से एक जुमला बना लेते हैं, ठीके, तो कुट आइ बोरो योर कर, कुट आप बोरो योर कर, कुट आप बोरो योर कर, ओके, मैं से एक संटेंस देख लें, ठीके, मैं आइ, आइ, मैं आइ, कम इन ख्लास्रोम, ठीके, इन तीनों मौराल वर्ब्स के संटेंस आ गए, ठीके, मौराल वर्ब्स स्टार्टिंग में आ जाएंगे, फिर आपका सब्जेक्ट, वर्ब, फिर आपका अबजेक्ट, इस तरह से इस, इस पैटरन से हम इन तीनों मौराल वर्ब्स को यूज़ कर सकते हैं, अब उर्दू ट्रांसलेशन इन तीनों की ज्यादतर जो होती है, वो कुछियों होती है, ठीके सकता है या फिर सकती है या फिर सकते हैं इन तीनों की उर्दू ट्रांसलेशन तक्रीबन सिमिलर है हाँ अगर आप केन से परमिशन ले रहे हैं और हमारी एवरीडे लाइफ वाली अगर उर्दू बोलना है यानि के गुलावी उर्दू जो हम बोलते हैं तो अगर हम वो गुलावी उर्दु बोल ले हैं तो तु तड़ाक वाली या अबे तबे वाली जो लागन विज है वो हम केन की ट्रांसलेशन के लिए यूज कर सकते हैं क्या मैं तेरी बाइक ले जाओ समझारी बात अबे ओ भाई बात सुन क्या मैं तेरी बाइक ले लूँ बाइक या उमीद करता हूं आप लोगों को समझा गया होगा और बागी फिर यह कि क्या मैं आपकी बाइक ले जा सकता हूं ठीक है क्या मैं आपकी बाइक ले जा सकता हूँ अगर कोडिया फिर में है तो उमीद करता हूँ कि ये एक permission moral verb का जो lecture है वो आप लोगों को समझा गया होगा और अब आप लोग English में permission लेना भी सीख चुके होंगे वेल अब तक के लिए इतना ही मुझे इजाज़त दें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए अल्लाहाफाज